नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताजा खबरों में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही rajasthan mausam vibhag भारतीय मौसम विभाग के अनुसार कि मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है। अब लौटते हुए मानसून से भारी बारिश की चेतावनी जारी कर दी गई है। तो जान लेते दोस्तों मौसम विभाग के मुताबिक कि 2 अक्टूबर 3 और 4 इन तीनों डेटों में मौसम किस प्रकार रहने वाला है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है। तो दोस्तों 2 अक्टूबर को संपूर्ण राजस्थान में येलो अलर्ट जारी कर दी गया है, यानी मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। तो जानेंगे मौसम विभाग के मुताबिक। इससे पहले बात कर लेते हैं कि बंगाल की खाड़ी में निचले दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिससे मानसूनी हलचल देखने को मिलेगी और कई जिलों में भारी बारिश का अलर्ट जारी कर दी गया है। साथ ही साथ सालिनी चक्रवात की चेतावनी जारी कर दी गई है। मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर रखा है कि मौसम है जो फिर से खतरनाक बारिश के साथ साथ तेज तूफान आने की संभावना बनी हुई है। तो जान लेते हैं दोस्तों मौसम विभाग के मुताबिक कि आगामी दिनों में मौसम किस प्रकार रहने वाला है। तो इससे पहले आप इस चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए दोस्तों इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जान लेते हैं जिले ब जिले कि मौसम किस प्रकार रहने वाला है।
दोस्तों बात कर लेते हैं इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जानेंगे जिले बाय जिले की मौसम किस प्रकार बना हुआ है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है। अगर मौसम विभाग के मुताबिक बात करें कि 2 अक्टूबर जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है और किन किन जिलों में वार्निंग है या मौसम किस प्रकार बना हुआ है। तो दोस्तों संपूर्ण राजस्थान में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है, यानी मध्यम व भारी बारिश देखने को मिलेगी। कुछ जिलों में मौसम सुबह से तो कुछ जिलों में दोपहर बाद यानी हल्की मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। अगर पश्चिमी राजस्थान की बात करें दोस्तों, इधर से जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग के कुछ जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है, जैसे जोधपुर, बाड़मेर, जालौर, चूरू, नागौर और बीकानेर। इन जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि कुछ जिले बिल्कुल साफ भी रह सकते हैं। जैसलमेर और हनुमानगढ़, श्री गंगानगर ये जिले बिल्कुल साफ रहने वाले हैं। अगर बात करें दोस्तों पूर्वी राजस्थान की, तो पूर्वी राजस्थान में शेखावाटी क्षेत्र यानी कोटा संभाग व उदयपुर संभाग में हल्की मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। जैसे बात करें दोस्तों कोटा, बारां, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, पाली आदि जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की मध्यम बारिश की संभावना बनी हुई है। वैसे जयपुर संभाग और भरतपुर संभाग के अधिकतर जिले बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, जबकि भरतपुर, जयपुर, दौसा और सवाई माधोपुर, अलवर इन जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है। अगर
दोस्तों बात कर लेते हैं इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के मुताबिक जान लेते हैं कि 3 अक्टूबर जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है, मौसम किस प्रकार रहने वाला है। तो दोस्तों संपूर्ण राजस्थान में ग्रीन जोन दे दिया 3 अक्टूबर को, यानी मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, यानी तेज धूप कड़क व बेहद ही तापमान रहने की संभावना बनी हुई है, यानी उमस भरी गर्मी पड़ने की चेतावनी जारी कर दी गई। और साथ ही साथ बात कर लेते हैं कि मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दी गया, यानी पश्चिमी राजस्थान में 30 से 32 सेल्सियस डिग्री तापमान रहने की संभावना बनी हुई है, यानी उमस भरी गर्मी की संभावना बनी हुई है, यानी तापमान है दोस्तों 3 से 4 डिग्री सेल्सियस बढ़ोतरी होने की संभावना बनी हुई है दोस्तों पश्चिमी राजस्थान में, पूर्वी राजस्थान में भी। तो जान लीजिए दोस्तों इधर से पूर्वी राजस्थान में शेखावाटी क्षेत्र में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है, मौसम में बदलाव भी आ सकता है। जैसे बात करें कोटा, बारां, बूंदी, झालावाड़, डूंगरपुर, बांसवाड़ा, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, भीलवाड़ा आदि जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि जयपुर संभाग और भरतपुर संभाग के कुछ जिले अलर्ट रह सकते हैं। दोपहर बाद स्थिति में बदलाव आने के कारण कुछ जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिलेंगे, जबकि पश्चिमी राजस्थान के जोधपुर संभाग के कुछ जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है और अधिकतर जिले बिल्कुल साफ रहने वाले हैं। अब बात कर लेते हैं मौसम विभाग के मुताबिक जान लेते हैं दोस्तों मौसम किस प्रकार बना हुआ है, यानी चार अक्टूबर की जो स्थिति बनी हुई है किस प्रकार बनी हुई है, मौसम में बदलाव है या नहीं, तो जान लेते हैं मौसम विभाग के मुताबिक कि चार अक्टूबर को मौसम बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, यानी तेज धूप कड़क व बेहद तापमान रहने की संभावना बनी हुई है, यानी संपूर्ण राजस्थान में ग्रीन जोन दे दी गया है। जबकि दोस्तों शेखावाटी क्षेत्रों में हल्की मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है और अधिकतर जिले बिल्कुल साफ रहने वाले हैं, जैसे जोधपुर संभाग व बीकानेर संभाग, जयपुर और इधर से भरतपुर संभाग, ये जिले बिल्कुल साफ रहने वाले हैं। अगर मौसम विभाग के मुताबिक कोई भी न्यूज अपडेटिंग आएगी तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे इस चैनल के माध्यम से, क्योंकि दोस्तों मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया गया है, यानी बंगाल की खाड़ी में लो प्रेशर यानी निचले दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिससे मानसूनी हलचल देखने को मिलेगी। आगामी दिनों में मौसम अलर्ट रहने की संभावना बताई जा रही है। और साथ ही साथ बात कर लेते हैं कि शालिनी चक्रवात है जो दोस्तों अलर्ट रहने वाला है और कुछ राज्यों में भारी तबाही की संभावना बनी हुई है। राजस्थान में भी इसका खतरा देखने को मिल सकता है।